Hello friends, welcome back to my channel and thanks for watching this video. तो आज मैं इस वीडियो में आपको brother FS101 sewing machine की क्लीनिंग एंड Oiling बताऊंगी। क्लीनिंग करने से पहले जो हमारा फुट कंट्रोल है हम उसे रिमूव कर लेंगे क्योंकि उसका कोई काम नहीं है हमारे पास। फिर सेकंड काम करेंगे हम, जो हमारा प्रेशर फुट है हम उसे रिमूव कर लेंगे मशीन में से। उसके बाद जो हमारा प्रेशर फुट होल्डर है हमें उसे भी रिमूव करना है। जो भी टूल है हमें एक एक करके सारे रिमूव कर लेना। और रिमूव करने के लिए हमारे देखिए हमारे पास ये की है जो हमारे मशीन में साथ में आती है। तो आपको कोई भी स्क्रू जो है खोलना हो तो इस की की हेल्प से खोलिए, बहुत आसानी से इसकी हेल्प से वो स्क्रू खुल जाते हैं। तो देखिए मैंने किस तरीके से प्रेशर फुट होल्डर को रिमूव कर दिया है मशीन से। इसके बाद फिर हमें जो हमारी नीडल है मशीन की हमें उसे भी रिमूव करना है और इसी की की हेल्प से मैं इसका स्क्रू लूज़ करके मशीन में से नीडल को रिमूव कर लूँगी। तो मैंने रिमूव कर लिया है। तो देखिए ऊपर के सारे पार्ट मैंने रिमूव कर लिए हैं धीरे धीरे करके। अब इसके बाद हमें क्या करना है, ये जो हमारी आपको ऊपर ट्रे दिख रही है तो हमें इसे रिमूव करना है। सबसे पहले हमें करना है जो बॉम्बिंग केस के ऊपर जो प्लास्टिक की ट्रे होती है हमें उसे रिमूव करना है। फिर इसके बाद ये वाइट वाली हमें रिमूव करना है। और रिमूव करने के लिए आप देखिए इसमें दो लॉक होते हैं, एक लॉक ये वाला और एक लॉक ये वाला। तो इस वाले लॉक को हमें पुश करना है और बहुत ही इजी तरीके से ये हमारी रिमूव हो जाएगी। आपको ज़्यादा इसमें कुछ नहीं करना है वरना ये टूट भी सकती है क्योंकि बहुत ही नाजुक होती है प्लास्टिक की। तो बस आपको उसका जो लॉक है उसको पुश करना है और ये आराम से रिमूव हो जाएगी। देखिए अंदर कितनी डस्ट है, इतनी डस्ट, बहुत ही ज़्यादा डस्ट है इसमें मेरी मशीन में। तो इसे हमें पूरी क्लीन करना है। अब इसके बाद हमारी जो डॉग फीड डॉग की जो ऊपर हमारे ये ट्रे है हमें उसे रिमूव करना है। उसके लिए मैंने यही की का यूज़ किया है और पैच जो है इसमें उसको मैं खोल लूँगी। ये जो मेरी डस्ट देख रहा है आप मशीन में बहुत पुरानी है। मैंने काफ़ी टाइम से मशीन को क्लीन नहीं किया है क्योंकि मुझे इसके ऊपर वीडियो बनानी थी, इस वजह से मैं मशीन क्लीन नहीं कर पा रही थी। तो आज वो आप देख लीजिए किस तरीके से ये मशीन क्लीन हो जाती है। तो दोनों स्क्रू जो हैं मैंने ओपन कर लिए हैं और जो फीड डॉग की ट्रे है वो हम बाहर निकाल लेंगे कुछ इस तरीके से। देखिए कितनी डस्ट है। ये सारी डस्ट जो है हम आ, कोई भी स्टिचिंग करते हैं, बकरम कपड़ा, ये सारी उसकी निकल कर झड़ती है तो ये सारा इकट्ठा हो जाता है और ये हमारी स्टिचिंग में बहुत प्रॉब्लम करती है। तो आप मशीन को दस बारह दिन में क्लीन कर लिया करें। और ये सारे टूल जो मैंने निकाले हैं वो वो मैं एक बॉक्स में रख दूँगी ताकि जब हम इसे अटैच करें तो हमें ढूंढने में मिलने में प्रॉब्लम ना हो।
तो चलिए मैं इसकी जो डस्ट है उस डस्ट को क्लीन कर लेती हूँ। क्लीन करने के लिए इसमें देखिए ये ब्रश आया था मेरी मशीन में ही, तो इसी ब्रश का मैं यूज़ करूँगी। और अगर आपके पास ये ब्रश नहीं है तो आप जो टूथ पे टूथ ब्रश होता है ना, आप उसकी हेल्प से भी इसे निकाल सकते हैं। या फिर आपके पास पेंट ब्रश हो तो पेंट ब्रश की हेल्प से भी आप इसकी डस्ट निकाल सकते हैं। ब्रश का ही यूज़ करें ताकि ये जो डस्ट आपको दिख रही है इसके अंदर से आराम से निकल आए। ब्रश से क्या है, मशीन को नुकसान भी नहीं होगा और जो डस्ट है वो आराम से बाहर निकल आएगी। देखिए कितनी डस्ट निकली है मेरी मशीन में। ये सारा बकरम का डस्ट और जो हमारे कपड़े में से निकलता है धागा वगैरह सब इकट्ठा एक जगह हो जाता है, वही ये हमारा इकट्ठा हो गया। मैं निकाल रही हूँ बाहर। इसी तरह आपको पूरी डस्ट जो है बाहर निकाल लेनी है इस मशीन में से। चारों तरफ से मैं जो है डस्ट पूरी जितनी भी आपको गंदगी दिख रही है मेरी मशीन में वो सारी निकाल लूँगी। आप भी इसी ब्रश की हेल्प से सारी गंदगी इस मशीन से निकाल सकते हैं। सो फ्रेंड्स, अगर आप नए हैं मेरे चैनल पर और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन बटन को जरूर प्रेस करें ताकि मेरे ऐसी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप सबको मिलती रहे। तो देखिए मैंने मशीन को कर लिया है क्लीन। और अगर आपको क्लीन करने में प्रॉब्लम हो रही है तो आप ये साइड वाली जो आप देख रहे हैं बॉक्स, इसको भी निकाल सकते हैं। ये रिमूव हो जाता है हमारी मशीन में से, तो मैंने रिमूव कर दिया है, उसको भी मैं क्लीन करूँगी। इसके बाद जो हमारा बॉबिन केस है, हमें बॉबिन केस निकाल लेना है। देखिए इसके नीचे भी कितनी सारी डस्ट है और ये डस्ट मशीन के लिए अच्छी नहीं होती है, बहुत ज़्यादा हो गई है मेरी मशीन में डस्ट। तो इसको भी मैं इसी ब्रश की हेल्प से बाहर निकाल लूँगी सारी डस्ट को। देखिए कुछ इस तरीके से इसको मैं एक पेपर पे या पेपर पे या आपको कोई भी फैब्रिक पे आपको रखते जाना है, यहाँ वहाँ नहीं डालना है वरना फिर से ये मशीन में जाने का डर रहता है। तो मैं एक फैब्रिक पे इसको इकट्ठा करती जा रही हूँ। पूरी डस्ट जो है मैं इसी ब्रश की हेल्प से निकाल लेती हूँ। इसके बाद जो आपका आप देख रहे हैं जो आपके फीड डॉग्स हैं उसके ऊपर भी डस्ट जमी हुई है, तो ये ब्रश के पीछे की साइड में एक पॉइंट होता है बारीक साथ, उसकी हेल्प से आप जो बारीक बारीक कॉर्नर है वहाँ से डस्ट निकाल सकते हैं। और साइड से जो हमारा एलईडी होती है, एलईडी के ऊपर की लाइन जो होती है वहाँ से भी आपको इसी ब्रश की हेल्प से जो भी डस्ट है उसको अच्छे से निकाल लेना है। देखिए मैं ब्रश की हेल्प से मैंने सारी जो डस्ट थी मशीन के अंदर वो सब निकाल ली है। मशीन बिल्कुल क्लीन हो चुकी है हमारी। देखिए इतनी डस्ट जो है मेरी मशीन में निकली हुई है। तो आप ऐसी गलती कभी भी ना करें, आठ दस दिन में ही अपनी मशीन को क्लीन कराएँ ताकि आपकी जो स्टिच है वो बिल्कुल ही क्लियर आए, वरना इतना डस्ट होने के बाद मशीन में जो स्टिच है वो क्लियर नहीं आती है और मशीन भी प्रॉब्लम करने लगती है।
इसके बाद हम करेंगे Oiling. तो Oiling करने के लिए मैं क्या करूँगी, जो हमारा एयरबड होती है ना, जी हाँ एयरबड, एयरबड से ही हम इसमें Oiling करेंगे। हमें डायरेक्ट जो ऑयल है ऐसे नहीं डालना है, वरना क्या है ये मशीन हमारी है कंप्यूटराइज, ज़्यादा Oiling हमें इस मशीन में नहीं करनी है। ज़्यादा ऑयल करेंगे तो उसके फंक्शन में भी ख़राबी आने का डर है। तो हमें थोड़ी थोड़ी सी Oiling करनी है बस इसी आगे आगे बॉक्स इसमें बॉम्बिंग केस के जो पार्ट है वहीं पर। ज़्यादा Oiling करेंगे तो हम हमारा कंप्यूटराइज फंक्शन में जा सकता है। तो देखिए मैंने एयरबड इस ऑयल के अंदर डिप किया और डिप करने के बाद इसके ऊपर मैं चारों तरफ ऑयल लगा दूँगी कुछ इस तरीके से। देखिए किस तरीके से मैं ऑयल लगा रही हूँ उसमें। फ्रेंड आपको वीडियो कैसा लगा है कमेंट में ज़रूर बताइएगा। हेल्पफुल रहा हो तो प्लीज़ एक कमेंट ज़रूर करिएगा, एक लाइक ज़रूर करिएगा। तो देखिए इस तरीके से मैं क्लीन कर लेती हूँ मशीन के जो भी पार्ट है अंदर से। Oiling करने के बाद क्या है आपका और जो थोड़ी बहुत भी गंदगी बची है अंदर तो वो इसके थ्रू निकल आई। देखिए यहाँ पर थोड़ी बहुत जो भी था डस्ट वगैरह वो और निकल आई है इसी एयरबड के थ्रू। तो मैं और थोड़ी सी इसमें Oiling कर लेती हूँ जो जो पार्ट रह गए हैं। इस तरीके से आप Oiling कर सकते हैं जो भी हमारी मशीन होती है। डायरेक्ट ऑयल आप कभी भी ना डालें कि मतलब आपने लिया और जो आपके पास बोतल है उससे आपने डायरेक्ट Oiling कर दी इसमें, ऐसा मत करिए। आप जी एयरबड लीजिए या कॉटन लीजिए, अगर आपके पास एयरबड नहीं है तो कॉटन एक आ, लकड़ी में लपेट कर या मतलब सुई वगैरह में लपेट के आप उससे भी Oiling कर सकते हैं। तो देखिए मैंने Oiling कर दी है अच्छी तरीके से इसमें। देखिए आपको खुद दिख रहा होगा पहले ये किस तरीके से थी मशीन, कितनी डस्ट थी इसके अंदर, अब कितनी क्लीन हो चुकी है। तो Oiling मैंने यहाँ कर दी है। इसके बाद हमें जो हमारा बॉम्बिंग केस है हमें उसमें भी हल्की सी Oiling कर देनी है, क्योंकि Oiling इसमें भी ज़रूरी है। थोड़ी स्मूथनेस आ जाती है जो हमारा बॉबिन होता है उसमें। तो मैं इसमें भी हल्की सी जो हमारा एयरबड है ना, सिंपली उसी से ही हमें इसमें हल्की सी Oiling कर देनी है। इसके बाद जो हमारा ऊपर का पार्ट है, एयरबड से हमें जो हमारे ऊपर के पार्ट हैं तो उसमें भी हमें ऐसी ही Oiling कर देनी है।
इसी।
थोड़ा थोड़ा ऑयल जो है ऊपर के पार्ट के अंदर की साइड डालकर हमें एयरबड को उसमें लगा देना है ऑयल। बाकी आप एक फैब्रिक लें, कॉटन का फैब्रिक लें, तो उससे क्या है अंदर डालकर उसमें जो साइड साइड के पोर्शन होते हैं, कॉर्नर होते हैं, उसमें से भी आप जो भी बचा कुचा डस्ट है, गंदगी है, उसे निकालें। देखिए मेरे मशीन में थोड़ा बहुत बचा हुआ था तो वो मैंने फैब्रिक की हेल्प से अंदर डाल के उसको निकाल लिया है।
फैब्रिक जो है आप कोई जब भी लें तो हमेशा ये ध्यान रखें कॉटन का ही लें। कॉटन से क्या है, थोड़ा अच्छी तरह से जो डस्ट वगैरह है वो उसमें से निकल आती है। तो देखिए मेरी मशीन पूरी क्लियर क्लीन हो चुकी है, ऊपर की साइड से भी नीचे की साइड से भी, मैंने दोनों साइड से ही कर दिया क्लीन। अब हम इसे लगाएंगे बॉबिन केस। बॉबिन केस लगाने का जो तरीका है वो देखिए, हमारा जो एरो दिख रहा है आपको बॉबिन केस में, उस एरो से ही हमें मशीन में जो बॉबिन केस है उसे एंटर करना है। ऐसे डालने के बाद आपको सेट कर देना है। देखिए इस तरीके से आपको दिख रहा होगा, ये जो एरो है, जो बॉबिन केस का एरो है और जो मशीन का एरो है वो एक दूसरे में टकराए रहे हैं आपस में। बस इसी तरीके से आपको अपने बॉबिन केस को सेट करना है इसके अंदर। इसके बाद फिर इसमें हमें लगाने हैं फीड डॉग्स के ऊपर जो हमारी प्लेट थी, हमें उसे सेट करना है और उसको लगा देना है मशीन के ऊपर। देखिए उसको कैसे लगाना है, जो यहाँ पर आपको एक छोटा सा लॉक दिख रहा होगा नीचे के साइड से, उसको हमें देखिए ये वाला लॉक, हाँ इसको ना अंदर डालकर फिर हमें सेट करना है इसकी ट्रे को, और जो फीड डॉग्स हैं उसके ऊपर हमें अच्छे से सेट करके फिर इसमें स्क्रू कस देने हैं। तो मैंने इसे ट्रे को सेट कर दिया है। अब मैं इसके ऊपर स्क्रू सेट कर दूँगी। उस जो हमारे पास की है ना उसकी हेल्प से हम इसके स्क्रू जो है टाइट कर देंगे। देखिए यहाँ पर क्या है, थोड़ा सा स्पेस कम होता है, तो आप हमेशा ध्यान रखें कि आपके पास जो मशीन में की आई है आप उसी का यूज़ करें स्क्रू को टाइट करने में। इसके बाद जो हमारी प्लास्टिक की ट्रे है हमें उसे फिक्स करना है। और उसे फिक्स करने के लिए आप बहुत ही सेफ्टी से इसे फिक्स करें, क्योंकि ये होती है प्लास्टिक की, आपने दो थोड़े बहुत भी इसके पॉइंट यहाँ से वहाँ करें तो ये टूटने का डर है। सिंपली ये वाले पॉइंट को आपको पुश करना है और ऊपर से ट्रे को इस तरीके से डालते हुए फिट कर देना है। देखिए बहुत सिंपल है इसको डालना लगाना इस तरीके से। तो और इसके बाद ये जो ढक्कन है बॉबिन केस के ऊपर का, उसे भी फिक्स कर देना है। फिर इसके बाद जो हमने फुट होल्डर निकाला था उसको भी अटैच कर देना है, और जो नीडल निकाली थी उसको भी अटैच कर देना है मशीन में। ये नीडल है, नीडल को भी हम फिक्स कर देंगे मशीन के अंदर। जो की है उसी की हेल्प से जो नीडल का स्क्रू है उसको हम टाइट कर देंगे। इसके बाद जो नीचे का बॉक्स निकाला था हमने उसे भी क्लीन करके इसमें फिक्स कर देंगे।
तो ये हमारी मशीन जो है पूरी तरीके से क्लीन हो चुकी है। इसमें मैंने कर दी है अच्छे से Oiling और ये मशीन मेरी परफेक्ट तरीके से स्टिच करने के लिए रेडी हो चुकी है। सो फ्रेंड्स, कैसा लगा आपको ये वीडियो? इसी तरीके से आप क्लीन करिए अपनी मशीन को, बहुत ही इजी तरीके से क्लीन हो जाएगी। क्लीन करने के लिए इसी स्क्रू की का यूज़ करें। और वीडियो पसंद आया हो तो please like करें, शेयर करें। अभी तक के लिए इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे। Take care, bye bye.